Fine Lines, Smile Lines, Wrinkles, Dark Spots, Uneven Skin Tones, Pigmentation, Saggy & Dull Skin एस से पहले ही आपके skin old age की दिखने लगी है तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत ही helpful क्योंकि इसमें हम आप से शेयर करने वाले हैं एक ऐसा Amazing Homemade Botox Mask जो आपकी skin को आपकी एस से 10 years younger दिखाने में आपकी help करेगा और ये Botox treatment अगर आप पार्लर में करवाते हो तो इतना महंगा होता है कि हर कोई इसका जो खर्चा है वो अफॉर्ड नहीं कर सकता है तो हम ये Botox treatment घर पे ही करेंगे वह भी बहुत ही कम खर्च में बिना किसे side effect के तो चलिए देखते हम ये mask कैसे prepare करेंगे तो आज मैं आपको बेलकम बैक तो मैं चैनल ग्लोविद नहां तो आज मैं आप लोसे जो बोटॉक्स मास्क शेयर करने वाली उसकी खास बात यह है किसे में एंड वोमेंस दोनों लोग यूज कर सकते है अपनी स्किन को 10 यूर्स यंगर दिखाने के लिए एंड इसको प्रिपेर करना अप्लाई करना एवरिधिं इस वेरी इजी तो सबसे पहले आपको लेना है फ्लैक सीट जो की आपको किराने के सौप बहुत आराम से मिल जाएगा बहुत बहुत जाएगा निकल जाएगा इसके बाद अच्छा पर पानी गरम करना है तो मैंने यहाँ पर एक ट्थाए लिए दो ग्लास पानी एड किया है और इसमें हम इसका एक चौथाई भाग लेंगे बहुत आपको आपको लाग ज़रोत नहीं पड़ेगा आपको दो पानी में एंड एक उबाल आने तक आप इसका वेट करो तो मैंने चन्नी से भी अच्छे से अपनी जो फ्लैक्सीट इसको क्लीन कर रहा तो इस चीज का ध्यान दे लेना कि अच्छे से फ्लैक्सीट आपको क्लीन होनी चाहिए और इसके बाद यहाँ पर देखते हो इसमें अभी मैं आपको इसके कंसिस्टेंसी दिखाते हैं जो इस लिक्विड की है तो अभी बहुत ज्यादा थिक नहीं है थोड़ी सी रनी है तो हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे थोड़ा सा मीडियम फ्लैम कर देंगे जिससे कि हमारा जेल है वो अच्छे से थिक फर्म में रडी हो जाएं उसके भाद हमें इसको भी बढ़ जिसदेंस कर दो करनाशनी है तो अभी बहुत ज्यादा थीक से ठाट आप में गए थोड़ा सा ठृक से जिक्वार थाफला है तो मुझा धर में अर जिकला जाल हैद ग्ण्याटा है थोहरत पकाएंगे शोड़ा से थाध तो यह थोड़ा और थीक हो जाएगा तो आपको ऐसी ही कंसिस्टेंसी पे इसको वायल करना स्टॉप कर देना है इसके बाद इसे थोड़ी थंडा होने के लिए छोड़ दे फिर हम सबसे पहले इसको छन्नी में चानेंगे जिससे कि जो भी जेल छन्नी के थ्रू निकल सकता है इसके बाद हम एक और प्रोसेस करेंगे जिससे कि हम इसका पूरा का पूरा जेल निकाल सके तो देखिए मैंने चन्नी से निकाला है जितना निकला चन्नी से वह मैंने इसली निकालिया इसके बाद मैंने यहां पे ली है एक कॉटन की हैंकी और जो भी यह हमारा फ्लैक सीड हम फैंऑने के त्राणस्फर कर संस जदी आपनकी के स्कुषप डॖ्यूटन अजिए हम पूरा गेल षट भारायका ले घंकेस, देकार!!! हम फैंग निकाले विशyuए इतना ऐजी नहीं होता है अब हम आते हैं जो मेरा फ्लेक्सीट विद जल है उसको देखते हैं तो इसको मैं एक बॉल में ट्रांसफर किया है तो देख सकते हैं अभी भी इसमें जल है तो इन ही का हम यूज करेंगे आज अपने फेस के लिए और जो हमने जेल प्रिपेर किया है उसको आप एसके लिए और तो इसमें है जो आपने इसके लिए जिए जाते हैं तो मैं आपके बास तर्का नहीं है तो आप चाहो तो इस तो अई इस जेल को अप्लीज़ कर 다 Lunch款 के लिए इसे 20-25 मिड़ के लिए इसे ड्राय मैं ए बोग nessने ऐ। यो आप जो सो किरग भी तो रिए क्वातार ही और तक मैं आपको इस फ्लेक्सिट जेल के बारे में बहुत सारी इंपोर्टेंट चीज़ आपको सारी उम्र ग्लोइंग और सुंदर तचा दे सकते क्योंकि इन बीजों में वी सबी गुड पाया जाते जो आपकी तचा के लिए एंटी एजिंग एलिमेंट्स की तरह काम करते हैं अगर आप अलसी के बीज को अपने डेली डाइट में सेवन करते हैं तो भी जूरियां जो हैं आपके स्किन को छूब भी नहीं सकती है फ्लेक्सिट में ओमेगा-3 फैटी एसीड होता है जो आपकी स्किन में अंदर से होने वाले सूजन को मुक्ति दिलाता है जिससे कि आप इस मास को अप्लाई करने से आपकी स्किन में क्या क्या आपको फाइदे दिखेंगे तो आपकी स्किन ग्लोइंग होती जाएगी पिग्मेंटेशन कम होते जाएगी अगर अगर नहीं है तो कभी भी आपको पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी स्किन को गोरा ब अब हमें कुछ भी बोलना नहीं है बिल्कुल चुप रहना है और मास्कों 10-20 मिन तक जोड़ा था क्योंकि मुझे कुछ काम भी था अब ही मेरा मास्क है अल्मोस्ट ड्राइ हो गया है तो अब इसको वाश कर लेते हैं टो मैंने हलका सा पानी एड क्या है इसके बाद जो शीट्स है इनको हम रिमूवक करेंगे इसके बाद फेस पर अच्छे से पानी ले जे के अपने हाथो में मसाज कर लेंगे मसाज आप जितना अच्छा करते हो ना फेस पे उतना ही अच्छा आपकी स्किन पे ग्लोव आता है आप रिजल्ट देख सकते हो भी वाश करते हो टाइम में आपको दीख रहा हुआ इसकिन काफे फेयर लग रही है और ग्लॉसी लग रही है अगर आप इसको डेली यूज करते हो ना अप अपने फेस पे तो आपकी स्किन आप यकीन नहीं करोगे बहुत जादा सुन्दर हो जाएगी ग्लोई हो जाएगी और इसकिन का जो फैट है वो भी कम होने लगेगा धीरे और जाईयां खताम हो जाएगी यह देखो मेरे स्किन क बहुत जाएदा पसंद है इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया है तो आप चाहो तो इससे अराम से अपने घर पर बना सकते हो और यूज कर सकते हो अपने स्किन के सारी प्रावब्लम को सॉल्व कर सकते हो तो हाई होप गाईज कि आपके लिए वीडियो हेलफ रहेगी तो आई होप की वीडियो हेलफ रहेगी तो फ्लीज वीडियो को लाइक शेयर चैनल पर अगर नहीं है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजए ऐसी हेलफ वीडियो देखने के लिए तो मेरे चैनल पर आपको देखने को मिलेगा प्रोड़क वीडियो के साथ तब तक लिए अपना ध्यान रखें बाई-बाई